हेलो फ्रेंड्स, आप I A S daily static M C Q discussion series में आपका स्वागत है। हम अपने इस सीरीज़ में हमारे सिलेबस के अनुसार लगभग सभी टॉपिक से एमसीक्यू डिस्कशन कर रहे हैं। हम आज अपने डिस्कशन में कला संस्कृति के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण जानकारियों पर डिस्कशन करेंगे। ये कला संस्कृति पर हमारा चौथा डिस्कशन है। ये प्रश्न आपको आने वाली यूपीएससी प्रीलिम्स साथ ही स्टेट पीसीएस में भी काम आएगा। चलिए हम आज का अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। हमारे डिस्कशन का पहला प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन जानकारियां दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सी जानकारी गलत है। पहला कथन कहता है बौद्ध विषयों को अजंता में चित्रित किया गया है। दूसरा कथन कहता है बाघ की गुफाएं भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। और तीसरा कहता है भीमबेटका के रॉक शेल्टर और गुफाएं ज्यामितीय पैटर्न के चित्रों की मेजबानी करती है। फ्रेंड्स, यदि हम बात करें पहले कथन का, तो अजंता की गुफा में बौद्ध धर्म से संबंधित बहुत सारे चित्रों को निर्मित किया गया है, उकेरा गया है, यानी कि पहला कथन जो है वो बिल्कुल सही है। दूसरा कथन में बाघ की गुफा के बारे में बताया गया है, यहाँ पर भित्ति चित्र निर्मित किए गए हैं और आपको ये जानकारी याद रखनी है कि बाघ की गुफा और अजंता की गुफा में जो चित्र निर्मित किए गए हैं उनमें बहुत सारी समानताएं देखी जाती हैं। दोनों में ही बौद्ध धर्म से संबंधित चित्रों को उकेरा गया है, यानी कि दूसरा कथन जो दिया गया है वो भी बिल्कुल सही है। तीसरे कथन में बताया गया है कि भीमबेटका के रॉक शेल्टर और गुफाएं ज्यामितीय पैटर्न के चित्रों की मेजबानी करता है, ये बिल्कुल सही है। भीमबेटका में जो भी चित्र हैं वहां पर त्रिभुज आकार, चतुर्भुज आकार के साथ ही सर्कल इत्यादि के चित्र भी यहाँ पर देखे जा सकते हैं। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के आंसर का, चूंकि तीनों जानकारियां सही हैं, गलत पूछा गया है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे। आप इन चित्रों को देख सकते हैं, ये अजंता की गुफा की है, ये बाघ की गुफा की है, ये भी बाघ की गुफा की ही है, तो आप इसे देख सकते हैं। अगर हम बात करें कुछ महत्वपूर्ण चित्रों का, तो पद्म पानी और बोधिसत्व ये कुछ चित्र हैं जो अजंता की गुफा में देखे जा सकते हैं।
बाघ की गुफा जो कि बाघ नदी के किनारे मध्य प्रदेश में है, इनके चित्र अजंता के चित्रों के साथ बहुत ज्यादा मेल खाते हैं। लेकिन जो अजंता की गुफाएं हैं वहां जो चित्र हैं वो आध्यात्मिकता के आधार पर निर्मित किए गए हैं, जबकि जो बाघ की गुफाओं में चित्र का निर्माण किया गया है वो भौतिकवादी है। तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। भीमबेटका एक ऐसा शैल आश्रय स्थल है जो भारत में सबसे पुराने गुफाओं में से एक माना जाता है। यहाँ लगभग तीस हजार साल पुराना चित्रों को उकेरा गया था। इनमें जो ज्यादातर चित्रें थी वो ज्यामितीय आकृति में निर्मित की गई थी, जिनको प्राकृतिक रंगों से, वनस्पति रंगों से रंगा गया था। समय के साथ इन ये थोड़े धुंधले हो गए हैं, लेकिन वर्तमान में आज भी हैं। तो इन सारी बातों को आप याद रखेंगे। हमारे डिस्कशन का दूसरा प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो जानकारियां दी गई हैं, आपको इनमें से गलत कथन की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है, भारत के राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते को भारत के प्रतीक के नीचे अंकित किया गया है, जिसे छांदोग्य उपनिषद से लिया गया है। आपको क्या पूछा गया है? गलत। यह बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है, न कि छांदोग्य उपनिषद से, यानी कि पहला कथन गलत हो जाता है। दूसरा कथन कहता है, यह शब्द सत्यमेव जयते मूल रूप से अशोक की राजधानी के आसपास शेर पर दो सौ पचास ईसा पूर्व के आसपास खुदा हुआ था। फ्रेंड्स, ये जानकारी भी गलत है। आप याद रखेंगे जो सत्यमेव जयते लिखा गया है वो सारनाथ में अशोक स्तंभ है, वहां सत्यमेव जयते लिखा गया है। यानी कि यहां जो लिखा गया है कथन में कि अशोक की राजधानी के आसपास, ऐसा नहीं है। अशोक की राजधानी के आसपास जितने भी शेर की आकृति निर्मित की गई थी वहां पर सत्यमेव जयते लिखा हुआ नहीं मिलता है। सारनाथ जो कि वाराणसी में है वहां पर लिखा हुआ मिलता है, जिसका निर्माण दो सौ पचास ईसा पूर्व में कराया गया था। ठीक है, तो आपने देख लिया कि पहला कथन भी गलत है, दूसरा कथन भी गलत है। ऑप्शन इसका क्या होगा? सी, क्योंकि कथन गलत ही आपको पहचान करनी थी। आप ये देख सकते हैं कि सारनाथ में जो अशोक स्तंभ है, जिसे आप देख सकते हैं, वाराणसी के करीब है, दो सौ पचास ईसा पूर्व के आसपास इसे निर्मित किया गया था। जो सत्यमेव जयते है उसे मुंडको उपनिषद से लिया गया है। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत की सरकार के द्वारा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसे भारत के राष्ट्रीय आदर्श वाक्य के रूप में लिया गया था, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है।
हमारे डिस्कशन का तीसरा प्रश्न क्या कहता है, वज्रयान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन जानकारियां दी गई हैं, अभी आपको सही जानकारी की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है, इसके अनुयायियों का मानना था कि जादुई शक्ति प्राप्त करके मोक्ष प्राप्त किया जा सकता है। फ्रेंड्स, वज्रयान के बारे में पहला जो कथन दिया गया है वो बिल्कुल सही है। वज्रयान जो है वो बौद्ध धर्म से जुड़े हुए अनुयायी हैं, जो बौद्ध धर्म में पूजा पाठ करते हैं। इनके अनुयायियों के द्वारा कुछ ऐसे प्रैक्टिस किया जाता है जिनके अंतर्गत माना जाता है कि यदि जादुई शक्ति प्राप्त हो जाती है तो उसके प्राप्त होने के बाद मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। पहली जानकारी बिल्कुल सही है। दूसरा कथन कहता है, इस नए संप्रदाय के प्रमुख देवता तारस थे। इसे भी आप याद रखेंगे। इस संप्रदाय के अंतर्गत जो बौद्ध संप्रदाय है वो आगे चलता है और इनके जो पहले अनुयायी थे तारस, उनको पूजनीय माना जाता है और आगे चलकर इन्हीं को अपना प्रमुख देवता भी माना जाता है। यानी कि दूसरी जानकारी भी बिल्कुल सही है। तीसरा कहता है, यह दक्षिण भारत विशेष रूप से कर्नाटक और आंध्रा आंध्र प्रदेश में लोकप्रिय हुआ। फ्रेंड्स, ये गलत है, क्योंकि ये दक्षिण भारत में नहीं बल्कि उत्तर भारत में बिहार, उत्तर प्रदेश या विशेष रूप से उत्तर भारत के हिमालय के उत्तर साइड में जो हिस्सा है तिब्बत का, वहां पर यह मुख्य रूप से पनपा और वर्तमान में ये चीन और दक्षिण पूर्वी एशियाई हिस्सों में ज्यादा मान्य है, प्रचलित है। यानी कि तीसरी जानकारी गलत है, पहली और दूसरी दोनों जानकारी सही है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, तो आप इसे ध्यान में रखेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि वज्रयान जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। भारत और उसके पड़ोसी देश विशेष रूप से तिब्बत के आसपास ये काफी प्रचलित है। इनका विकास बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश, जो आज का उत्तर प्रदेश है, उसके आसपास काफी ज्यादा प्रचलन में आता है। इस संप्रदाय के अंतर्गत ठीक होने के लिए शरीर को समझने की बात कही जाती है यदि किसी को कोई बीमारी हो जाता है। इसी के अंतर्गत कुछ तांत्रिक गतिविधियां की जाती हैं जिनको भी आप देख सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां थी वज्रयान के बारे में जो कि बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, आप याद रखेंगे। हमारे डिस्कशन का चौथा प्रश्न क्या कहता है, प्राचीन भारत के संदर्भ में कांची के महत्व के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन जानकारियां दी गई हैं, आपको कांची के बारे में सही जानकारी की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है, कांची में घाटिका भारत और विदेशों के छात्रों को आकर्षित करने का एक प्राचीन केंद्र था। फ्रेंड्स, कांची के बारे में आप याद रख लीजिए कि जो घाटिका होती थी, एक प्रकार का स्कूल होता था, एक प्रकार का विश्वविद्यालय होता था उस टाइम पर, जो भारत से और पूरे विश्व से छात्रों को अपनी ओर आकर्षित करता था। छात्र यहाँ पर आध्यात्मिक ज्ञान के लिए जाते थे। पहली जानकारी बिल्कुल सही है कांचीपुरम के बारे में, आप याद रखेंगे। दूसरा कथन कहता है यह दक्षिण भारत की धार्मिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। आज भी यहाँ पर बहुत सारे मंदिर हैं, बहुत सारे ऐसे स्थल हैं जिनके आधार पर इनको धार्मिक राजधानी के रूप में माना जाता है। इसे दक्षिण भारत का वर्तमान में रा, धार्मिक राजधानी कहा जाता है, तो इसे आप याद रखें। यदि आपको पूछा जाए कि दक्षिण भारत की धार्मिक राजधानी क्या है तो आप कहेंगे कांची या फिर कांचीपुरम। तीसरा कथन कहता है कांची कैलाश नाथर की मेजबानी करता है, जो पूरे भारत में सबसे बड़े और सबसे अलंकृत प्राचीन मंदिरों में से एक है। फ्रेंड्स, ये जानकारी भी बिल्कुल सही है। कांचीपुरम में कैलाश नाथर नामक एक मंदिर है जो काफी प्राचीन है और बहुत बड़ा है। यानी कि इस क्वेश्चन के हिसाब से हम देखें तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि सारी की सारी जानकारी कांची के बारे में बिल्कुल सही है। आप इन मंदिरों को देख सकते हैं, काफी अच्छी तरह से उकेरा और निर्मित कराया गया था पल्लव वंश के द्वारा, जो अपने समय में कांचीपुरम को अपनी राजधानी के रूप में मानती थी। यहाँ पर बहुत सारे तमिल और संस्कृत के विद्वान हुए, जिनकी वजह से ये एक सांस्कृतिक और धार्मिक केंद्र के रूप में उभरा। ये एक शैक्षणिक केंद्र के रूप में भी उभरा, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ भारत से ही नहीं बल्कि पूरे विश्व से छात्र अपनी शिक्षा प्राप्ति करने के लिए आते थे। डिंगनागा नामक एक बौद्ध शिक्षक थे, एक लेखक थे, जो यहाँ पर अध्ययन करने के लिए आए और उन्होंने बौद्ध संप्रदाय को बाद में विश्व के अलग अलग हिस्सों में, विशेष रूप से दक्षिण एशियाई हिस्सों में जाकर बौद्ध धर्म का प्रचार किया। यहाँ न सिर्फ बौद्ध धर्म से संबंधित मंदिर देखने को मिलते हैं, स्तूप देखने को मिलते हैं, बल्कि यहाँ पर शिव और विष्णु को समर्पित बहुत सारे मंदिर भी देखने को मिलते हैं। बहुत सारे ऐसे महत्वपूर्ण लोग रहे, जैसे कि प्रसिद्ध कवि भैरवी, जो कांची से जुड़े हुए थे। साथ ही रामानुज जो कि एक प्रसिद्ध दार्शनिक व्यक्ति माने जाते हैं हिंदू धर्म के अंतर्गत, जो ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी के थे, उनके द्वारा भी इस स्थल को एक महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में उपयोग किया गया था। वर्तमान में भी ये काफी प्रसिद्ध है। रेशम की साड़ी के लिए वर्तमान में ये जाना जाता है, तो आप इसे याद रखेंगे। हमारे डिस्कशन का अगला प्रश्न क्या कहता है? तंजावुर, गंगईकोंडा चोलपुरम और दारसुरम में बृहदेश्वर के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान किया गया था? आपको चार साम्राज्यों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इन महत्वपूर्ण स्थलों का निर्माण किनके संरक्षण में हुआ था। पल्लव, चोल, चालुक्य और पांड्य। फ्रेंड्स आप याद रखिए, तंजावुर, गंगईकोंडा, चोलपुरम और दारसुरम दारासुरम इन स्थलों का निर्माण चोल शासनकाल के दौरान शुरू हुआ और अपने चरम पर भी पहुंचा। मंदिरों के निर्माण में और उनकी नक्काशी, उनके चित्र के अलंकरण के आधार पर चोलों को चोलों के जो संबंधित राजा थे या फिर राज्य थे उनको का, काफी समृद्धि के स्तर तक पहुंचाने का जो कार्य है वो चोल के दो महत्वपूर्ण राजा, एक तो राज राजा चोल और उनके बेटे राजेंद्र चोल के शासनकाल के दौरान माना जाता है। इनका शासनकाल नौवीं शताब्दी से तेरहवीं शताब्दी के बीच में होता है, यानी कि चोल लोगों का शासनकाल। लेकिन इनकी सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा शक्तिशाली अवस्था ग्यारहवीं शताब्दी में देखी जाती है। उसी काल में इन्होंने बहुत सारे चोल का कला, वास्तुकला इत्यादि का भी निर्माण करवाया। इसी के अंतर्गत तंजावुर, गंगईकोंडा, चोलपुरम और दारासुरम बृहदेश्वर मंदिर इत्यादि का भी निर्माण करवाया था। तो आप इन सारी बातों को याद रखें, कुछ भी पूछा जा सकता है। हमारे डिस्कशन का छठा प्रश्न क्या कहता है? पटचित्र चित्रकला के बारे में निम्नलिखित कथनों निम्नलिखित पर विचार करें। तीन जानकारियां दी गई हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पटचित्र चित्रकला के बारे में सही है। पहला कथन कहता है इसका अभ्यास ओडिशा में किया जाता है। फ्रेंड्स याद रखिए, पटचित्र जो है वो ओडिशा से ही जुड़ा हुआ है। पट का मतलब होता है एक प्रकार का ऐसा आकार जहां पर चित्र निर्मित किया जाता है, और चित्र का मतलब आप जान रहे हैं। तो पटचित्र जो प्रदर्शित किया जाता है, इसको निर्मित किया जाता है, वो ओडिशा में ही किया जाता है, यानी कि पहला कथन बिल्कुल सही है। दूसरा कथन कहता है वे कपड़ा आधारित स्क्रॉल पेंटिंग है, बिल्कुल सही है। जो मैं आधार की बात कर रहा था, जो पट की बात कर रहा था, वो कपड़े ही होते हैं।
लेकिन धीरे धीरे ये अब परिवर्तित होके जो ताड़ के पत्ते होते हैं उनमें भी परिवर्तित हो गया है। आरंभिक में भी इसी प्रकार के प्रदर्शन किए जाते थे, जब ताड़ के पत्तों में और कपड़े के बहुत सारे ऐसे टुकड़े होते थे जहां पर चित्रकारी की जाती थी। तीसरा कथन कहता है वे प्रकृति में पूरी तरह धर्मनिरपेक्ष या गैर धार्मिक हैं। ये गलत है, क्योंकि जो पटचित्र के अंतर्गत चित्रकारी की जाती है मुख्य रूप से भगवान जगन्नाथ, जो कि ओडिशा, झारखंड और उत्तर भारत के बहुत सारे राज्यों में ज्यादा पूजनीय हैं, उनकी चित्रकारी की जाती है। इसके अलावा जो वैष्णव धर्म से संबंधित देवता हैं उनको भी इन इन चित्रों में जगह दिया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन के हिसाब से हम देखें तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि पहला और दूसरा सही है, तीसरा गलत है। जो पटचित्र निर्मित किए जाते हैं उनको आप देख सकते हैं, ये भगवान दुर्गा माँ, उसी तरह से बलभद्र, सुभद्र और जगन्नाथ, ये वो चित्र हैं जिनकी आकृति उकेरी जाती है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी फ्रेंड्स, इसके बारे में आप इन सारी बातों को याद रखेंगे। हमारे डिस्कशन का अगला प्रश्न क्या कहता है, संत कबीर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन जानकारियां फिर से दी गई हैं, आपको सही जानकारी की पहचान करनी है। पहला कथन कहता है कबीर हिंदू धर्म और इस्लाम धर्म दोनों के आलोचकों के रूप में जाना जा, जाने जाते हैं। फ्रेंड्स आप याद रख लीजिए, कबीर जो कि इस्लाम धर्म के अंतर्गत पले बढ़े, इनका जन्म किनके द्वारा हुआ हुआ था ये पता नहीं है। इनका पालन पोषण इस्लाम धर्म के अंतर्गत होता है, लेकिन इनके जो गुरु थे वो हिंदू धर्म के थे। ये दोनों ही संप्रदाय को पहले समझते हैं, उसके बाद जो भी धार्मिक आडंबर थे, चाहे वो हिंदू संप्रदाय के अंतर्गत थे या फिर मुसलमान संप्रदाय के अंतर्गत थे, दोनों की आलोचना करते हैं। बहुत सारे दोहे लिखते हैं। इनके दोहों को इनकी दोहों से प्रभावित होकर सिख धर्म के धर्म ग्रंथ में भी जगह दी गई है। यानी कि पहली जानकारी जो आपको लिखी गई है कि इन्होंने हिंदू धर्म और इस्लाम धर्म दोनों की आलोचना की, बिल्कुल सही है, आप याद रखेंगे। दूसरा कथन कहता है कबीर की विरासत आज भी जीवित है और कबीर पंथ के माध्यम से जारी है। बहुत सारे लोग अभी भी कहते हैं कि वे कबीर कबीर पंथी हैं, इनकी मूर्ति बनाकर पूजा भी करते हैं, इनके दोहों को आज भी मानते हैं और ये एक विरासत के रूप में आज भी मानी जाती है। यानी कि दूसरी जानकारी जो है वो बिल्कुल सही है। ये एक धार्मिक संप्रदाय को के संस्थापक के रूप में भी अभी स्थापित हो चुके हैं, यानी कि दूसरी जानकारी बिल्कुल सही है। तीसरी जानकारी क्या कहती है, उनकी शिक्षाएं उनकी शिक्षाएं दोहे के रूप में हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि वो ज्यादातर जो बात लिखे हुए हैं वो दोहों के रूप में ही लिखे हुए हैं और ये तीनों जानकारी बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, आप इसे देख सकते हैं। कबीर पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास जन्मते हैं, लगभग चौदह सौ पचपन में इनका जन्म हुआ था। उसके बाद में फिर ये इनका जन्म काशी वाराणसी में, तत्कालीन काशी आज के वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। जिन लोगों ने इनका पालन पोषण किया, नीरू और नीमा, इनकी मृत्यु पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में हो गई थी। ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने हिंदू और इस्लाम दोनों धर्मों का इन्होंने विरोध किया, आलोचना की। जब ये विरोध कर रहे थे उस समय दोनों ही धर्म के अनुयायियों के द्वारा इनको अपनाने से मना कर दिया गया। बाद में जब ये काफी प्रचलित हुए तो दोनों ही धर्मों के द्वारा इसे अपना स्वीकार करने का तर्क दिया जाने लगा। हालांकि इनका पालन पोषण एक मुस्लिम परिवार में हुआ था, लेकिन इनके जो गुरु थे वो रामानंद थे। ये मुख्य रूप से भारत में भक्ति आंदोलन, विशेष रूप से रहस्यवादी भक्ति आंदोलन को स्थापित करने के लिए जाने जाते हैं। तो आप इन सारी बातों को याद रखें। हमारे डिस्कशन का अगला प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन जानकारियां दी गई हैं, आपको बताना है ये जानकारियां किसके बारे में हैं। पहली जानकारी कहती है इसे प्राचीन काल में काकन काकनव और बोता श्री पर्वत के रूप में जाना जाता था। दूसरी जानकारी कहती है यहां प्रारंभिक मौर्य काल के बौद्ध कला और वास्तुकला का नमूना होने का विलक्षण चित्रण है। तीसरा कथन कहता है यह विश्व धरोहर स्थल है। आपको बताना है कि यह जानकारी किसके बारे में है। तो फ्रेंड्स, ये तीनों जानकारियां जो दी गई हैं वो सांची के बारे में है। सांची एक प्रसिद्ध स्थल था जो अपने समय में अलग अलग नामों से जाना जाता रहा, चाहे वो काकन्या था या फिर काकनव था या फिर काका काका नादा बोटा या कोटा श्री पर्वत, ये सारे नामों से जाना जाता था। वर्तमान में ये भारत के मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ ऐतिहासिक और पुरातात्विक महत्व के बहुत सारे धार्मिक स्थल हैं। सांची दुनिया के बहुत सारे स्तूप, अखंड अशोक स्तंभ, मंदिर, मठ और मूर्तिकला के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर जो निर्माण कार्य किया गया है वो तीसरी शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी के आसपास का है। आप इन चित्रों को देख सकते हैं। समय के साथ साथ यहाँ पर बहुत सारे राजाओं ने अपना निर्माण का कार्य कराया। एक समय ऐसा भी आया था जब इसे बिल्कुल भुरा दिया गया था। इस यहाँ पर स्थित जो मंदिर थे वो लगभग टूटे फूटे हुए थे, लेकिन अठारह सौ अठारह में सबसे पहले जनरल टेलर के द्वारा, जो कि एक ब्रिटिश अधिकारी थे, इनको खोजा गया। आगे जानकर इनको संरक्षित करने का कार्य सर जॉन मार्श के द्वारा किया गया था। तो इन सारी बातों को आप याद रखें। हमारे डिस्कशन का नौवां प्रश्न क्या कहता है, जैन संप्रदाय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो जानकारियां दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सी जानकारी सही है। पहली जानकारी कहती है जैन धर्म के की श्वेतांबर परंपरा परंपरा स्थूलभद्र के माध्यम से उनके वंश का पता लगाती है। दूसरा कथन कहता है जैन धर्म के दिगंबर संप्रदाय के अनुसार भद्रबाहु अंतिम श्रुति केवलीन थे। फ्रेंड्स, जैन धर्म दो संप्रदायों में बटा हुआ है, एक श्वेतांबर और दूसरा दिगंबर। श्वेतांबर वे हैं जो चौथी शताब्दी में उत्तर भारत में जब सूखा आया, अकाल पड़ा, तो उत्तर भारत में ही रह गए, उन लोगों को श्वेतांबर कहा जाता है। ये ऐसे संप्रदाय से संबंधित हैं जो लोग सफेद रंग का वस्त्र पहनते हैं, अपने धर्म में स्त्रियों को आने की अनुमति भी देते हैं। लेकिन जो दूसरा संप्रदाय था वो दक्षिण भारत के तरफ चला गया चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। ये लोग दिगंबर कहे जाते हैं, ये वस्त्र धारण नहीं करते हैं और ये स्त्रियों को भी अपने संप्रदाय में शामिल नहीं करते हैं। यहां पर आपको जानकारी दी गई है कि श्वेतांबर परंपरा के अंतर्गत जो जैन धर्म के अनुयायी हैं वे स्थूल बाहु के माध्यम से अपने वंश को बताते हैं, वो बिल्कुल सही है। स्थूल बाहु के अगुवाई में ही जो लोग उत्तर भारत में रह गए थे वे ही स्थूल बाही स्थूल बाहु कहे जाते हैं। दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी ऐसा मानते हैं कि भद्रबाहु उनके अंतिम श्रुति केवलीन थे जिनको केवल्य की प्राप्ति हुई थी। ये जानकारी भी बिल्कुल सही है क्योंकि भद्रबाहु की अगुवाई में ही चंद्रगुप्त मौर्य के साथ जो जैन धर्म के अनुयायी थे वो दक्षिण में गए थे, उनको ही दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी कहा जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी होगा। आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, ये श्वेतांबर हैं, ये दिगंबर हैं।
जो जैन धर्म की पहली परिषद का आयोजन था वो पाटलिपुत्र में किया गया था तीसरी शताब्दी में स्थूलबाहु के द्वारा, तो इसे भी आप याद रखेंगे। दिगंबर संप्रदाय के अंतर्गत पांच लोगों को केवल्य की प्राप्ति हुई है, जिसमें गोवर्धन महामुनि, विष्णु, नंदीमित्र, अपराजिता और भद्रबाहु हैं। तो इन सारी बातों को याद रखें। भद्रबाहु अंतिम व्यक्ति थे दिगंबर के अनुसार जिनको केवल्य की प्राप्ति हुई थी। तो ये महत्वपूर्ण जानकारियां थी, आप इन सारी जानकारियों को याद रखें। हमारे डिस्कशन का अंतिम प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से किसे कर्नाटक संगीत के त्रिमूर्ति माना जाता है? यहाँ पर पांच व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है इनमें से किनको कर्नाटक संगीत का त्रिमूर्ति माना जाता है। तो फ्रेंड्स आप याद रखिए, त्यागराज, मुथुस्वामी दीक्षितार और श्यामा शास्त्री, ये वो तीन व्यक्ति हैं जिनको दक्षिण भारत में कर्नाटक संगीत का त्रिमूर्ति माना जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। इन्होंने अठारहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में कर्नाटक संगीत को एक नया रूप दिया, जिसकी वजह से वर्तमान में इसे the three jewels of Carnatic sangeet कहा जाता है। तो आप इन सारी बातों को याद रखिए, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स आज हम अपने डिस्कशन को यहीं रोकते हैं, आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you, thank you very much.